जी यास्वालेकूम आज की इस वीडिये टिटोरियल में हम इंटरनल एंट एक्सटरनल प्लास्टर फाइंड आउट करने जा रहे हैं इन प्लान स्विफ्ट इससे पहले तिल ब्रिक वर्क तक हमने एस्टिमेशन कर लिया है गर आपने वो वीडियो नहीं देखी तो इस पर मुझोद है आपको तमाम वीडियो भी देख सकते हैं नाओ इट इस टाइम तो फाइंड आउट इंटरनल एंट एक्सटरनल प्लास्टर बट बिफोर देट अगर आपने अभी तक मेरा चेनल नहीं सब्सक्राइब किया तो सब्सक्राइब करने बेल आइकन को प्रेस कर इससे हम स्नैपिंग पाइंट ले सकते हैं यह एजी होता है सो करना कुछ यह है कि हमने यहां पर टेक आफ समरी में आ जाना है और न्यू फोल्डर को क्रिएट करना है विदा नेम एस प्लास्टर प्लास्टर वोर्क्स ठीक है एंड इसके बाद आपने ओके कर देना है यह है यहां पर टो हो चुकआ है इसको हमने मुव करना है इस पोजीशन इससे बाहर हो ओगा हमो हम है तोटल प्रमीटर चाय होगा हमने इन फोर्ट यह हाई बिखने होंगी तो हमहरे पास टोटल पहले है एरीया और जाना है ए हमुन एवहरा और यह जाना है बट यह है internal plastering, इसी तरह external plaster के लिए भी हमें total parameter चाहिए और height चाहिए, अगर ceiling plastering की बात की जाए, वो आपने खुद find out करनी है, उसमें आपको directly area find out करना, length into breadth होता है, लेकिन अगर plant shift का आप use कर रहे हैं, या autocad का use कर रहे हैं, तो आपने directly area tool से उसका total area find out करना, internal ceiling area, ठीक है, तो linear का tool होगा, जहां से हमने parameter को find out करना है, with that we need the height, देकि parameter मुझे यहां से मिल जाएगा, यह अगर मुझे मैं kitchen से start करता हूँ, then dining room and the toilet, तो मैं यहां से parameter को find out कर सकता हूँ, और height के लिए definitely मुझे section में जाना है, और मुझे internal height चाहिए, प्लास्टिंग work, चूंकि यहां से start होना है, और यह जाएगा, यहां slab के bottom तेक, तो यह total 3000 mm है total height, internal side पे, आप section से यह find out करेंगे, plan से आपने parameter को find out करना है, तो linear tool में आगया मैं यहां पे, और मैंने इसको लिखा internal plaster, right, उसके बाद मैंने next to it यहां पे आगया, right folder को choose करना बहुत important होता है, और next to it आप advance में चले जाएंगे, और यहां से आपने height, wall height को भी select कर लेना है, ताकि यह भी add up हो जाए, okay कर देना है, तो यह देखें, यहां पे हमारे पास, यह जो tool है, यह add up हो गया है, internal plaster के नाम से, अब हम record mode आने, यह देख सकते हैं, हमने box को select करके, अगर आपके पास technique portion है, यह square portion है, तो आप through box जा सकते हैं, और अगर आपके पास कोई और shape है, तो आप यहां से क्या करेंगे, point to point के option में जाएंगे, तो चलिए यह देखें, snapping कर रहा है, यहां पे, चुँकि यह plant swift के point है, तो मैं पहला point दूँगा, और फिर दूसरा point दूँगा, तो यह total parameter find out कर लेगा, यहां पे, जो कि है 9.37, summer of 9.4 meter, ठीक है, यह total parameter है, हमारे पास, इसके बाद next हमने क्या करना होता है, इसी को double click करके, यहां पे height को भी add up करना है, ठीक है, जो कि है 3 meter, so मैं इसको ok कर दू find out कर लेता हूँ, और उसके बाद फिर यह भी find out कर लेता हूँ, और last पर यह भी, देखें, कितना easily हम यहां plan swift में इसको find out कर रहें, क्योंकि एक layer में, तमाम जितना भी parameter है, हमने find out कर लिया, यहां पे, और next to it, double click करके, आप देख सकते हैं, height automatic यहां पे आ चुकी है, इसके हमारे पास एक deduction है, w1 कि, फिर d2 की, और d2 की, ठीक है, यह दो ded액्शनस हैं, फिर d1 direction है, d2 है, हमारे पास d2 है, hier हमारे तो ty 2 है, यहां पे w1 है, तो यह तुकी है, अच्छा, distractions में, मैं अगर d1 से ही start करूँ, मेरे पास है, d1 यहां पे है, तो मैं count tool में आ лайऊंगा, okay, और प्लास्टर वर्क के अंडर ही होना चाहिए ओके कर दिया तो देखें डीवान एक ही मेरे पास तो मैंने यहां पर देखा डिडेक्शन एक ही है डीवान की अब नेक्स जो डिडेक्शन है वह डीटू की है तो मैं यहां पर आके यहां लिखोंगा डीटू और इसके बाद अर इस एक की बाद की जाए अगर तो यह डिडेक्शन भी यह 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 डीटू की ठीक है यह देख सकते हैं अगर इस एक की बाद की जाए तो यह incidents ए और यह भी है धुनहों साइड पर प्वाइफ पर शीए 20 रोम आख तुर पर दूसरी माट थिक है तो यहँ हमने नेक्ष्ट टो डिडेक्शन करनी है वह W1 की करनी है ठीक है तो मैं यहां पर आ जाता हूँ और काउंट टोल में आके W1 को डिटेक्ट करूँगा उसके बाद plaster work की है ओके कर दिया और हमारे पास जो W1 है एक यहां पर है उसके बाद next to it W1 हमारे पास यह भी है यह भी हमने डिटेक्ट करनी है और देखें अगर यहां पर W1 है यह भी डिटेक्ट्चन हो नहीं है तो इस तरह बिसिकली concept है कि डिटेक्ट्चन आपकी इस तरह सी कर सकते हैं W1 को add up कर दिया okay कर दिया और यह एक W1 भी आ गया ठीक है तो यह तमाम डिटेक्ट्चन हो हो चुकी है अब next जो हमने करना है वो हमने external find out करना है और उसके बाद हमने external के भी डिटेक्ट्चन करनी है ठीक है तो external में भी मुझे क्या चाहिए मुझे parameter चाहिए into height required है तो parameter जिस सरह हमने internal find out किया है और height कि अगर बात की जाए तो total हमने external height लेनी है right from this position till top of our slab यह total आ जाएगी हमारे पास 3000 plus 100 यह जो slab की ठीकने से 30 100 mm ठीक है तो मैं यहां पर आ गया again मैंने linear tool का use करना है और मैंने लिखना है external plaster ठीक है और यह plaster work के अंडर ही आएगा उसके बाद मैं advance में चला जाओंगा और wall height को लाजमी आपने add करना है यहां से wall height yes और ok कर दिया फिर next to it हम parameter को mirror करते है देखे external की बात की जाए जो यह तमाम एरियान है अब यहां पर question कर सकते हैं कि यह जो एरिया यहां से लेके यहां तेक उपर हमारे पास shade है तो देखे shade का जो external side होगी वहां पे भी हमें external plastering requirement होगी जो भाहर वाली side होगी तो हम उसी को include कर लेंगे यहां पर height हमारी same यहां से तो अगर मैं इसको start करूँ तो मैं यहां से start करता हूँ और sorry यह box selected है ठीक है आपने delete कर दे है point to point फिर हम इसको start up करते हैं यहां से start करते हैं फिर till this position है यह ठीक है फिर हम आगई यहां तेक फिर हम आगई यहां तेक so plan set में easy है चीसे easy है बहुत आपको बस यह idea होना चाहिए कि हमने take off करना किस तरह से यह बहुत important होता है take off में क्या-क्या चीज़ें क्या-क्या requirements हैं जो हमें fulfill करनी है बाकी easy होता है यह total जो parameter है हमने find out कर लिए अगर हम double click करें तो 3.1 meter wall की height हो की external end पे ठीक है okay कर दिया अब अगर deduction की बात की जाए तो यहां पे हमने deduction करनी है हमारे पास यहां w1 की deduction आनी है फिर इस side पे भी w1 की deduction आनी है v1 की deduction आनी है यहां पे और d1 की deduction आन count tool में उसके बाद सबसे पहले d1 की deduction ले लेते हम d1 उसके बाद हमने राइट folder को लाज़मी choose करना है आपने okay करके यहां पर आपने d1 को mark कर देना है तो यह d1 के पहली deduction आई है उसके बाद next हमने d2 की डिडेकशन तो मैं again count tool में gya d2 को यहां पर mark किया उसके बाद हम okay करके d टू की दूसरी डिरेक्शन आगी ठीक है तो यह दो डिरेक्शन आगी है इसके बाद W1 की डिरेक्शन हमने करनी है यहां पर count tool W1 okay कर दिया folder लाजमी है आपने जोज करना right now it is okay first W1 और फिर W1 एक यहां पर भी external side पर और at last हमने करनी है व1 की डिरेक्शन ठीक है count tool और W1 ओके कर दिया और यह V1 की डिरेक्शन आगी है तो यह basically process के हमकी सरसे internal और external processing को find out कर सकते हैं in plan swift तो data find out करने के बाद next जो process होगा हमने इस data को export करना है इन excel यह सराम करते आ रहे हैं इस के लिए simply हमने जाना estimating की tab में और यहां से आपने और तमाम चीज़ें minimize कर देनी है इसको maximize करें प्लस प्लस्टर वर्क को और इसको करना है export to excel में ठीक है याद रखिएगा जो पिछली जिसमें हम quantification कर रहे है उसको आपने open रखने और यहां से till this position हमने इसको कर देना delete इसके बाद यह तमाम चीज़ें हमारी जाएंगी description के अंदर ठीक है यह description में आगी यह हमारे पास आजाएगा serial number then we have the description over here okay and then take off यहां पे आगया width यहां पे आगी मैं यहां पे insert करता हूँ एक और column that is what numbers और यह जितने भी numbers है हमने इसको यहां पे move करना है जिस तरह यह deductions के numbers है ना हमारे पास तो मैं यहां पे अगर cut करके इनको यहां पे paste करो इस तरह से हमारे पास आजाएंगे इसको भी आप यहां से इस तरह move कर सकते हैं ठीक है तो यह थीज़ें डेक्ट हो आप क्योंकि deduction है मैं इस यह कर रहा हूं इसको माइनस से आपने दिनोड करना है ताकि यह चीज़ें डिडेक्ट हो अच्छा यह टेक आफ में हमारे पास length है ठीक है ना length है और width हमें नहीं required है और depth हमें नहीं required हमें required है यहाँ और unit हमें नहीं required है और यहाँ पर हमने quantity को find out करना है तो इस तरह से आप format को create कर सकते हैं इसके बाद देखें यहाँ पर अगर equal to करूं में तो numbers आपने number यहाँ पर mention कर देना है one ही ठीक है और इसको भी one ही mention करना है quantity find out करने के लिए equal to numbers आएगा हमारे पास numbers multiply by length multiply by height hit enter कर दें और इसके बाद आपने क्या करना है कि यहाँ तक आपने इसको drag कर देना है ठीक है उसके बाद जो next चीज़ है वो यह है कि आपने doors के size को यहाँ पी enter करना है ताकि यह proper direction हो यह important है तो मैं यहाँ पर आ आ गया home में आ गया और यहाँ से मैं pages and bookmark में जाके doors and window का जो schedule होगो उसमें चला जाओंगा ठीक है यहाँ से doors and windows का schedule है देखें D1 जो है वो 0.9 by 2.1 है 900 by 2100 में 0.9 by 2.1 so 0.9 by 2.1 तो इस तरह से यह साथ में detection होगी ठीक है अब जो D2 है हमारे पास वो है 0.75 by 2.1 0.75 by 2 2.1 इसके बाद जो W1 है वो कितना है W1 1.2 by 1.2 और इसके बाद V1 जो है यह है 0.6 by 0.6 तो इस तरह से हमने detection करनी है ठीक है अब देखें D1 का size मेरे पास आगे यहाँ पर 0.9 by 2.1 है 0.9 by 2.1 इसके बाद हमारे पास से D2 का size 0.75 by 2.1 उसके बाद हमारे पास आगे है W1 है हमारे पास 1.2 1.2 और V1 जो है वो है 0.6 by 0.68 इंटर कर दें तो यह तमाम चीज़े हमारे पास add up हो गई है इस तरह basically आपने करना है यह सब और last पे आपने right click करके जिस तरह हम करते आ रहें format cell में जाके आपने border यहाँ पर create कर लेना है okay कर देना है और add top आपने इसको yellow कर देना है कोई भी color आप कर सकते है formating आप according to your need कर सकते है और यहाँ पर आके हमने जाना है formula tab में auto sum में आ जाए और hit enter कर दें तो यह total हमारे पास है जो internal or external plastering आ रही है वो 179.6 meter square आ रही है ठीक है अब इसको मैंने right click करके rename करने with internal and external plaster right click करें move or copy कर दें याद रखिएगा वो sheet लाजमी open होनी चाहिए इसमें करके move to end करके create का पी नहीं करनी okay कर दें तो यह यहाँ पर move हो जाना है ठीक है यह यहाँ पर move हो गया पिछला आप देखे तो brick work हमने find out किया तो अब हमने internal and external plaster को find out किया अब next tutorial में हम find out करेंगे tiles and marble works को तो मिलते next tutorial में Allah Hafiz